हेलो फ्रेंट्स मैं जितंदर जेपी मॉवैल के एर से दोस्तों आज से चार-फांच महीने पहले हमने एक माइक्रस्कोब को पर्चिस किया था जिसका मॉडल था डी 75T मेकैनिक तो दोस्तों इसकी अन्वाक्शिंग वीडियो तो हमने बनाई नहीं थी लेकिन चार महीने परे में पूरी डिटेल्स पताएंगे कि इन दोनों लेंस में डिफरेंट क्या होता है और यह दोनों लेंस को क्या होता है और इन दोनों में बैटर कौन सा है और आपको कौन सा पर्चिस करना चाहिए कौन सा नहीं करना चाहिए तो चलिए दोस्तों वीडियो पर बने रहन तो तब इसकी कीमत हमने यह हमने 19,000 में पर्चेस किया था आज तो लगवा कि इसकी कीमत बहुत कम हो गई है इसकी कीमत मेरे खाल से आज के टाइम में तो 15,000 के सम्थिंग है तो इसकी क्वालिटी की आप चलो बात कर ले दे इसकी क्वालिटी की क्वालिटी क्वालिटी क्या इसमें यह देखिए मैं कोशिच कर रहा हूँ आपको दिखाने की की क्वालिटी की में कोई फारक नहीं और मेरी अच्छा लगाई यह बजट के साफ से वी ठीक है और इसके साथ साथ हमें जो के साथ मिला फ़में एक थोड़ा बेस मिलता वरी सीटियवी लैंडलि यह मिला था और क्योंकि थोड़ा उस से मुझे बड़ अजीब सा लगता देखने में तो मैं तो इसको वैसे ही यूज गरता हूँ और क्वालिटी में कोई फरक नहीं है बहुत अच्छी क्वालिटी एसकी और मैंने इसके अंदर जो लेंस लगाया हुआ है वह 0.7 का लेंस लगाया हुआ है इससे जो हमारे Microsoft में टोड़ी खर्म होजाती है लिग जो अब हम पीसीव का इस चीज को हम फोकस करें उसका जो फोकस होता है वह बैटर होजाता है और जीरओ पॉरंट 0.5 की बात करें तो हम 0.5 में क्या होता है कि इसको लगाएंगे हम तो 0.5 को लगाने की बात क्या होता है कि इसकी सब्सक्राइब के हाइट तो बढ़ जाएगी लेकिन फोकस में वह बाली बात नहीं होती जो होनी चाहिए और मेरे साफ से 0.07 जो लैंस है वह बहुत बैटर है तो अब इसमें क्या होता है कि जब आपको एक दो एक दो बार में आपको दिक्कत आएगी उसके बाद उसके कर सकते हो जीरो पॉंट सेवन्स के जो लैंस है उससे भी आप इसके नीचे काम कर सकते हो कुछ दिक्कत नहीं एक दो बार में आपको थोड़ी प्रिसानी होगी बग्रिस के बाद तो कोई दिक्कत नहीं आने वाली तो मेरे हिसाब से जो जीरो पॉंट फाइब है उसकी है जादा हो जाती है लेकिन जो यह हमारा जो बीच का जो यह जो गैप है यह बढ़ जाता है यह फरक होता है कि जीरो पॉंट जो सेवन होता है उससे हाइट कम हो जाती है लेकिन फोकस अच्छा हो जाता है और जीरो फाइब जीरो पॉंट जो फाइब का जो लेंस होता है उस से क्या हो जाएगी हाइट आपकी कम हो जाएगी और आप SMT से भी काम कर लोगे वह कोई बड़ी बात नहीं है यह इतना गैप यह हमारा बहुत होता है इतना गैप में आप अपनी से अपनीजी बन से ज़ा सकते हो तो इसमें क्या होगा जीनो पुसका फायदा इसका जो फायदा है वह फायदा क्या होगा कि इसमें आपको फोकस अच्छा मिल जाएगा आपको quality इसमें अच्छी मिल जाएगी तो मेरे इसाब से आप 0.7 ही लें ठीक है दोस्तो तो बाकि वो आपकी मर्जी है कोंसा low कोंसा not low लागी मेरा तो यही है कि आप 0.7 का लें तो इसमें बहुत better quality है quality बेटर मिलेगी आपको आप जब इसको आप पेशे क्यामिट्र लगा के लागे एक बड़ी में के लिए चिए टी थे तो मिस्स to मेरे बताने का मक्षट यही कुलिख क्योंब्में कि माइक्र फosa में 115000 ऐंट तो बहुत थी क्योड़ दूसरी बात जो और दूस्री बात ती यह लैंस की बात तो 0.75 जो लेंस है वो मेरे इसाफ से मुझे अच्छा लगता है और आपको भी 0.75 लेना चाहिए तो कि फोकस अच्छा मिलेगा आपको के लिए अच्छी मिलेगी तो दोस्तों यह हमारी आज की जो वीडियो थी छोटी सी यह आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दे ना तो वीडियो देखने के लिए ठैंक्स पर फ्रेंड आप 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 आप